बहुत बहुत शुक्रिया चैनल खोलने के लिए मेरा। Welcome to day तेरह। आज तेरहवा दिन है, आज वापस जीगू घर पे आया था, बहुत एंटरटेनमेंट हो गया। तीन चार घंटे वो घर पे रहा तो एकदम फुल ऑन इंजॉयमेंट इंजॉय कर लेते हैं भाई हम लोग नेक्स्ट लेवल और क्योंकि वो पिछले वाले rest day में जब वो आया था तो मैंने उसको रिकॉर्ड कर लिया था तो अभी वो, वो क्या करता है कि किसी का भी फ़ोन मिले वो मेरा चैनल सर्च करके वही वाला वीडियो बार बार देखते रहता बार बार देखते रहता बार बार देखते रहता है। लूप में लगा दिया उसने उस वीडियो को। अभी भी मैंने जब उसको पूछा कि जीगू मेरे वीडियोज़ देख रहा है तू? तो बोलता है कि हाँ मैं तो देखता हूँ। फिर मैंने बोला कि कौन सा वीडियो सबसे अच्छा लगा या फिर कौन सा वीडियो देखा तूने ऐसा करके? तो वो नीचे जाके उसको थंबनेल भी याद हो गया कि rest day वाला कौन सा थंबनेल है और कौन से थंबनेल में दबाऊंगा तो मैं आऊँगा ऐसा करके तो वही वीडियो उसने लूप पे लगा के रखा है। तो ये हो गई जीगू की बात। आज है वीक टू का लास्ट डे मतलब कल प्रोबेबली rest day होगा, पर शायद ऐसा हो सकता है कि परसों या तरसों मेरे को कोई काम है तो मैं शायद उस दिन rest day लूँ तो कल भी वर्कआउट कर सकता हूँ। प्रॉबेबली मेरे को पता नहीं है अभी, पर अगर वैसा करूँ तो मैं कल भी रिकॉर्ड कर सकता हूँ, कल भी वर्कआउट कर सकता हूँ। आप लोग को भी कभी शेड्यूल में दिक्कतें वगैरह आए या फिर आपका कोई हर्डल आए तो उस हर्डल को भी ऐसे नहीं देखना चाहिए कि ये एंड ये एंड लाइन है या फिर इसके पार कुछ नहीं हो सकता, ये तो मेरे को यहाँ पे ख़त्म करना ही पड़ेगा या कुछ है। यहाँ वहाँ पे आपको स्मार्ट प्ले करना है, जो भी चीज़ें होती है, ऐसा कुछ नहीं है कि वो गवर्नमेंट फॉर्मेट जो होता है या रूल्स एंड रेगुलेशंस जैसा कुछ नहीं होता है कि एक दिन rest day है तो उसी दिन करना ही पड़ेगा या फिर ऐसा कुछ। उसमें आपकी मर्ज़ी पे चीज़ें हैं कि सात दिन में अगर छः दिन वर्कआउट करना है तो वो आपको करना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको मिड वीक अगर कोई काम है तो आप वीकेंड्स को भी इंक्लूड कर सकते हो, अगर वीकेंड्स पे आपको रेस्ट करना है तो वीकेंड्स पे आप रेस्ट कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। पर जनरली मैं क्या करता हूँ कि जब भी मेरे को rest days cover up करने होते हैं या फिर कोई भी चीज़ ऐसे कवर अप करनी होती है कि मेरे को मिड वीक एक काम है, मैं मिड वीक अगर कोई चीज़ नहीं कर पाऊँगा, वर्कआउट नहीं कर पाऊँगा, तो फिर वो मैं वीकेंड को इंक्लूड कर लेता हूँ। जैसे कि ये वाला चैलेंज भी मैंने शायद सैटरडे या संडे को स्टार्ट करा था। मैं वैसे मंडे सोचा हुआ था, पर मैंने एक दिन अंदर से आया कि नहीं भाई कर दे, तो फिर वो कर दिया मैंने शुरू। बस मैं डेज़ इतना देखता नहीं हूँ वैसे, अभी नहीं देखता, पहले मैं देखता था, शायद इससे पहले वाला जो चैलेंज करा मैंने वो प्रॉबेबली मंडे को स्टार्ट करा हो सकता है, मेरे को पता नहीं है, क्योंकि उस टाइम पे जिम जा रहा था मैं और जिम प्रॉबेबली संडे को बंद होता था। मॉर्निंग सेशंस भी शायद मेरे जिम में नहीं चल रहे थे, या बस मॉर्निंग सेशंस अगर होते भी थे संडे के तो मैं नहीं जाता था क्योंकि जिम क्राउड उतना होता था। और कल की बात करें तो कल मैंने शोल्डर करे हुए थे। शोल्डर में मैंने एक दीवार पे पाँव रख के डिक्लाइन प्रेस करे हुए थे, जैसे कि मॉडिफाइड फॉर्म जो होता है वो इसका क्या बोलते हैं, शोल्डर प्रेस का जो मॉडिफाइड फॉर्म होता है वैसा कुछ करने की ट्राई करी हुई थी, उससे भी अच्छा खासा वर्कआउट हो गया। और आज मैं कुछ और करने वाला हूँ। कि शोल्डर वर्कआउट के बाद मेरे को ऐसा लगा कि जैसे ही मैं आगे आगे बढ़ते जाऊँगा और वर्कआउट्स वगैरह चेंज करते जाऊँगा, वो सब करूँगा, तो फिर मेरे को जो लिमिटेशंस है अपने पे लगाई हुई, जो भी मतलब कि स्टार्टिंग में मैंने ऐसा वैसा रखा हुआ है कि अभी तक मेरे को इसी एक्सटेंट तक जाना है, अभी तक मेरे को इसी एक्सटेंट तक जाना है, तो जैसे ही वीक्स चेंज होंगे तो मेरे को अपने आप को चैलेंजिंग करने के लिए वैसी एक्सरसाइज रखनी पड़ेगी, क्योंकि हर हफ्ते अगर मैं सेम एक्सरसाइजेज में थोड़ा बहुत वॉल्यूम का चेंज करूँगा तो उसका इतना ज़्यादा इफेक्ट मेरे को नहीं लगता आएगा। हो सकता आए, क्योंकि थोड़ा बहुत वॉल्यूम चेंज तो ऑब्वियस सी बात है, पर अगर मैं एक्सरसाइजेज भी चेंज करूँगा, अलग अलग एक्सरसाइजेज लूँगा अलग अलग वीक में, तो फिर वो ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा उस मसल ग्रुप पे। तो मैं वैसा कुछ कर रखने की ट्राई करूँगा। अभी अगर अगले वीक मैं शोल्डर करूँगा तो जो पिछली वाली एक्सरसाइज है उसके अलावा कोई एक्सरसाइज करने की ट्राई करूँगा। पर जैसे कि मैं बोलता हूँ कि बहुत सारी लिमिटेशंस है हमारे पास रिसोर्सेज की, तो वो मुश्किल होने वाला है मेरे लिए। नॉनदलेस आज का वर्कआउट शुरू करते हैं, मैं आपको मिलता हूँ वर्कआउट के बाद। मेरा वर्कआउट खत्म हो चुका है और आज वर्कआउट करने के बाद सीधा नीचे आ गए थे, क्योंकि हम लोग थोड़ा लेट हो गए थे बातचीत करने में। जैसे कि मैंने कल वाले वीडियो में बोला था कि मेरा फ्रेंड भी आता है अभी भी हमारे साथ वर्कआउट करने, तो उसके साथ बातचीत करने में थोड़ा लेट हो गए। और क्योंकि आज मुंबई का मैच था तो हम लोग को जल्दी नीचे आना पड़ा, कुछ भी मिस नहीं कर सकते you know. तो इसलिए अभी इनिंग्स ब्रेक हुआ है तो वीडियो का सेकंड पार्ट शूट कर रहा हूँ मैं। जैसे कि मैंने वीडियो के शुरुआत में बोला हुआ था कि शेड्यूल पे रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मैं rest day को इस तरीके से हैंडल कर रहा हूँ, जैसे कि मैंने बताया आप लोग को कि अगर मिस हो गया तो कहीं ना कहीं उसको कवर अप कर लूँ, कहीं ना कहीं उसको कवर अप कर लूँ। तो वैसे ही आपकी कोई भी चीज़ अगर मिस हो जाए, अगर वो कवर अप करने लायक हो, अगर वो कवर अप हो सकती हो, तो आप हंड्रेड परसेंट ट्राई करो कि वो चीज़ कवर अप हो जाए, क्योंकि बाद में अगर वो चीज़ पाइल अप पाइल अप होती गई तो फिर उसको कम करना बहुत मुश्किल होता है। जैसे कि प्रोक्रेस्टिनेशन सबसे बड़ा ईविल होता है। अगर आप ऐसा सोचते गए कि मैं बाद में करूँगा, बाद में करूँगा, या फिर ये कोई बात नहीं मैं बाद में कर सकता हूँ, तो वो चीज़ बाद में होगी नहीं होगी आपको पता नहीं, क्योंकि आप अभी नहीं कर रहे हो तो बाद में क्या गारंटी कि आप कर लो। अगर कोई बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम सिचुएशन है कि आप कर ही नहीं सकते तो फिर वो एक अलग बात हो जाती है। पर अगर आप कर सकते हो और अगर कोई ऐसी स्मार्ट चीज़ करके कवर अप चीज़ कर सकते हो तो वो चीज़ करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टाइम वेस्ट करना कोई भी नहीं चाहता है। मैं क्या, कोई भी बंदा ये नहीं चाहेगा कि उसका कोई वर्कआउट छूट जाए। अगर वो किसी गोल पे है तो उसका वर्कआउट छूट जाए तो उसको अंदर से लगेगा कि यार एक डे मेरा मिस हो गया, ठीक है, खास उससे कोई बॉडी पे इतना इफेक्ट नहीं आएगा, पर वो डिसिप्लिन जो माइंडसेट होता है हमारा, अगर वो टूट गया तो फिर अपने को अंदर से लगने लगता है कि चल एक दिन छूट गया, दूसरा भी छूट जाएगा, तो तीसरा भी छूट जाएगा, तो वो चीज़ खराब होती है। एक चीज़ हम लोग गलत करते हैं और उसको अगर हम लोग ऐसा समझ लें कि क्या ही हो गया, गलत हो गया, तो अगर उसको हम लोग ऐसा कर लेंगे तो वो बहुत गलत है। गलत चीज़ पे गलत रिएक्ट करना बहुत ज़्यादा गलत है। तो अगर कोई चीज़ गलत हो भी जाती है तो कोई बात नहीं, एक्सेप्ट कर लो उस चीज़ को कि चलो यार ये चीज़ गलत हो गई मेरे से, पर अभी मेरे से ऐसी कोई चीज़ होनी नहीं चाहिए। और अगर ऐसा कोई स्कोप है इसको मैं रीडू या फिर कवर अप कर सकूँ तो मैं करूँगा। Cover up is key. जहाँ तक बात है पिछली बार के 90 डे की, मैंने पिछली बार के 90 डे में रोज़ करे हुए हैं, अराउंड 13 डे पे रोज़ करे हुए हैं। रोज़ जैसे कि मेरी बहुत फेवरेट एक्सरसाइज है बैक की, मैं काफ़ी बार बोल चुका हूँ, कंपाउंड मूवमेंट्स मेरे को बहुत पसंद थी और ये वर्कआउट भी इतना अच्छा दिखता है, अपने मसल के लिए इतना अच्छा इफेक्ट करता है, तो ये मैं काफ़ी अपने वर्कआउट में यूज़ करता था। एक बार जब मैंने उसकी फॉर्म मास्टर कर ली, उसके बाद जब मैंने फॉर्म मास्टर नहीं की थी तब तक तो मैं उसको बिल्कुल नहीं करता था, क्योंकि मेरे को वो चीज़ सही नहीं लगती थी। अगर मैं अपने आप को इंजर कर लूँ वो चीज़ करते हुए जो मुझे पूरी तरीके से अच्छी तरीके से आती नहीं है, तो पहले मैं उसको सीख लूँ एक ऐसे वेट पे जो मेरे को हार्म नहीं कर सकता, उस वेट पे मैंने वो सीखा। एक मेरे को याद आ रहा है कि मेरा एक दोस्त भी है जिसको मैंने एक वर्कआउट प्रोग्राम दिया था, तो उसने मेरे को ऐसे पूछा था कि यार ये जो बारबेल रोज वाली चीज़ है वो मेरे से नहीं हो रही है, तो इसका कोई ऑल्टरनेट बता दे। तो मैंने उसको एक बार पूछा कि भाई तेरे से क्या नहीं हो रहा है, तू पहले सीख, इसको लो वेट पे कर या जो भी। मैंने उसको फोर्स किया कि वो एक्सरसाइज कर, क्योंकि वो एक्सरसाइज इतनी अच्छी है। अगर आपको एक अच्छी बैक बिल्ड करनी है तो बारबेल रोज जितनी अच्छी एक्सरसाइज आपको मिलेगी नहीं, ठीक है। बाकी मशीन की एक्सरसाइजेज बहुत बढ़िया है और वो सपोर्ट के लिए बहुत बढ़िया है, पर अगर आपको एक अच्छी कंपाउंड मूवमेंट चाहिए अपने बैक के लिए, बारबेल रोज से अच्छा कोई ऑप्शन नहीं हो सकता है। तो अगर आप अभी तक नहीं कर रहे हो तो करो। तो यही था आज का ज्ञान गाइस। अगर आपको मेरी और वीडियोस देखनी है चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन दबा दो। मैं आपको मिलता हूँ कल, तब तक के लिए पीस आउट।